और चलिए एक और बड़ी खबर इस बीच सामने आ रही है। जानकारी दे दें कि CM Manohar Lal अट्ठाईस से तीस जुलाई तक करेंगे jansamvad. रेवाड़ी बावल विधानसभा के छह गांव में करेंगे jansamvad कार्यक्रम। बावल विधानसभा से गांव से होगी कार्यक्रम की शुरुआत। तो आपको बता दें कि इस दौरान jansamvad कार्यक्रम के चलते भारी संख्या में लोग अपनी समस्याओं को लेकर मुख्यमंत्री के समक्ष पहुंचेंगे और तमाम आला अधिकारी भी विभाग के मौके पर मौजूद रहेंगे और यही कोशिश रहेगी कि ज्यादा से ज्यादा समस्याओं का मौके पर ही निपटारा किया जा सके। और इससे पहले भी तमाम जिलों में मुख्यमंत्री मनोहर लाल जो है कर चुके हैं jansamvad कार्यक्रम और इस बार भी ऐसा ही कुछ देखने को मिलेगा। अट्ठाईस से तीस जुलाई तक jansamvad कार्यक्रम करेंगे haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल। बावल विधानसभा के गांव से इसकी शुरुआत होगी और आपको बता दें कि इस बार भी यही उम्मीद जताई जा रही है कि पहले की तरह ही इस बार भी भारी संख्या में लोग अपनी समस्या लेकर मुख्यमंत्री के समक्ष पहुंचेंगे। तो तमाम विभागों के आला अधिकारी मौके पर मौजूद रहेंगे, जो समस्याओं का समाधान करेंगे। आदेश मुख्यमंत्री की तरफ से दिए जाएंगे सभी आला अधिकारियों को। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ अजय अत्री जुड़ गए हैं। अजय, जैसे कि हम देख रहे हैं कि jansamvad कार्यक्रम का आयोजन जो है haryana में किया जा रहा है और बावल रेवाड़ी जिलों में किया जाएगा, क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है इसको लेकर?
जी बिल्कुल दीपाली, आपको बता दें कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल तीन दिनों के लिए रहने वाले हैं और इसी को लेकर के अट्ठाईस, उनतीस और तीस जुलाई को मुख्यमंत्री का कार्यक्रम यहां पर तय किया गया है। रेवाड़ी जिले के गांव मीरपुर में कहा जाए कि इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय जिस गांव के अंदर मौजूद।
तो यहाँ पर आपको बता दें कि जैसे कि हमारे संवाददाता भी जानकारी दे रहे थे कि रेवाड़ी बावल विधानसभा के छह गांव में jansamvad कार्यक्रम किया जाएगा और इस बार भी भारी संख्या में लोगों के पहुंचने की पूरी उम्मीद जो है वो जताई जा रही है। और ऐसे में आपको बता दें कि अट्ठाईस से तीस जुलाई तक jansamvad कार्यक्रम किया जाना है। अजय, जैसे कि हमने देखा कि आपने भी जानकारी दी कि इस बार जो है भारी संख्या में लोग पहुंचने की पूरी उम्मीद जताई जा रही है, लेकिन आ, क्या कुछ मुख्य समस्या है लोगों की, वो जानना चाहेंगे।
जी बिल्कुल दीपाली, मैं आपको बता दूं कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल अट्ठाईस, उनतीस और तीस जुलाई को रेवाड़ी में रहने वाले हैं और तीन दिवसीय कार्यक्रम मुख्यमंत्री।
CM Manohar Lal जो है अट्ठाईस से तीस जुलाई तक jansamvad करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद अजय अत्री इस तमाम जानकारी के लिए। तो जैसे कि हमारे संवाददाता ने भी जानकारी दी है कि रेवाड़ी बावल विधानसभा के छह गांव में jansamvad कार्यक्रम करने वाले हैं haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल।